तो हे गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई देवरानी जी का जो है फाइनली व्लॉग आया है, लेकिन सच में उनका जो टाइटल देख के ना एक बार काफ़ी ज़्यादा ऐसा झटका सा लगा कि क्या हुआ है मतलब हस्बैंड वाइफ के बीच में, क्योंकि देखिए कंट्रोवर्सी तो देवरानी जेठानी के बीच में थी, लेकिन यहाँ टाइटल जो है हस्बैंड के लिए डाला है और कहीं ना कहीं उनके हस्बैंड भी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ लग रहे हैं। नाराज़ कहें या फिर अब मैं क्या ही बोल सकती हूँ। उनका टाइटल कुछ ऐसा था, रक्षाबंधन की शॉपिंग नंदों के लिए क्यों मना कर दिया पति देव ने मेरे व्लॉग में आने से। तो इनका कहना यह है कि पति देव ने जो है व्लॉग में आने से मना कर दिया है। और अगर आप स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक का व्लॉग देखेंगे ना तो उसमें साफ पता लग रहा है कि वो जो है मतलब कैमरे में नहीं आना चाहते। अगर उनके साइड कैमरा किया है तो वो ना तो मतलब स्माइल कर रहे हैं ना ही कुछ बोल रहे हैं। तो इसके पीछे का एक्चुअली रीज़न क्या है? देखिए काफ़ी सारे लोगों ने इनको कमेंट भी किए हैं, लेकिन आ, कमेंट कुछ ऐसा आया हुआ था कि क्या हुआ है ऐसा, कामनी दी भी बोल रही हैं कि अजीत भैया व्लॉग में नहीं आएंगे और आप भी बोल रही हैं क्या हुआ है ऐसा। अब मुझे कामनी का तो नहीं पता, ना मैंने उनका अभी तक व्लॉग देखा है कि वो क्यों नहीं आएंगे या उन्होंने ऐसा बोला है, लेकिन हाँ उनका व्लॉग स्किप करके ज़रूर देखा था जहाँ पे जो है अजीत भैया बैठे हुए थे और वो हंस रहे थे। उनका कहीं भी देखने से ऐसा नहीं लग रहा था कि कहीं उनका मुंह बना हुआ है या फिर वो नाराज़ हैं, इस तरीके की चीज़ मैंने नहीं देखी। और अगर आप लोगों ने उनका व्लॉग देखा हो, अगर आपको पता हो कि कामनी ने क्या सच में ऐसा बोला है, तो मुझे कमेंट करके एक बार ज़रूर बताना। देवरानी जी के हस्बैंड ने देखिए कमेंट करके भी जवाब दिया है कि मुझे क्या हुआ है क्या नहीं, क्योंकि ना एक्चुअली क्या है कि जब ये लोग कोई भी व्लॉगर व्लॉग बनाता है ना, चाहे वो कितना भी छुपा ले, और इतने सारे लोग उनको हज़ारों में लाखों में लोग उनको देख रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको जो है पता लग जाता है, कहीं ना कहीं उनको भी फील हो जाता है कि कुछ ना कुछ ऐसी बात है। और देखिए वहाँ पे कितने सारे ऐसे कमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ sumit के लिए कमेंट आए हैं कि इनको क्या हुआ है। पे एक कमेंट और आया, मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगी और फिर उसका रिप्लाई भी बताती हूँ क्या मिला था। किसी ने ये बोला था ये मैसेज sumit जी के लिए है, Nikki please ask him to read. Sumit ji I feel very unfair for Nikki, जो भी कंट्रोवर्सी हुई जिसकी भी गलती हो, बट आप एक तरह से सारा I would say punishment Nikki को दे रहे हैं। व्लॉग में ना आना, उससे नाराज होना, आई I mean mean, उस लड़की ने किया क्या है, हर वक्त खुश रहना और रखना चाहती है सबको। आपको अपनी माँ की चिंता है, I understand, but समझ रहे हैं एक लड़की जो दो मंथ पहले इतनी ट्रेजेडी से बाहर निकली और उसके बाद इतनी भागदौड़ में ब्लेम, इतनी कंट्रोवर्सी, और उसने क्या किया है, हंस खेल रही है, चीज़ खुद पर ली और शांत रही ताकि आपको और आपकी मदर फादर को कोई स्ट्रेस ना हो। फिर भी मुझे कुछ व्लॉग से लग रहा है कि आप उससे नाराज़ हो, not fair. तो sumit ने जो है अपनी आईडी से जाके वहां पे उनको कमेंट किया है और कहीं ना कहीं बताया है। उन्होंने बोला कि ऐसा नहीं है, definitely I will be there in videos and all, but not at this moment. कई बार जिंदगी में मैं अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ, बिना कुछ कहे, बिना कुछ एक्सप्रेस किए, बस शांत अकेला। Hope you understand and I respect your emotion for Nikki and really thankful to you for the same. तो उनका कहना यह है कि भाई मुझे ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ना ही मैं ऐसा भाई नाराज़ हूँ, लेकिन हाँ कभी कभी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें कि इंसान चाहता है कि थोड़ा सा वो अकेला रहे इन चीज़ों से ताकि वो बाहर निकल सके। अब रही बात अजीत भैया की या वो, तो देखिए ये ना आपने देखा होगा काफ़ी सारे घरों में ये चीज़ें होती हैं जहाँ देवरानी जेठानी होती है ना, जहाँ उनकी नोक झोंक हमेशा घर में चलती है, तो वहाँ पे ना भाइयों के मन में भी कहीं ना कहीं खटास पैदा हो जाती है। वो इसीलिए कि अगर वो अपनी बीवी की नहीं मानेंगे तो मरे, ठीक है, और मानेंगे तो भाइयों से गए, तो इसमें क्या करना चाहिए। और मैं ये कहती हूँ कि जो भी अगर कोई समझदार इंसान होगा ना तो वो अपने रिश्ते को अलग रखेगा। बीवी के साथ एक पति का रिश्ता जो है अलग होता है और भाई के साथ जो रिश्ता होता है ना वो अलग होता है। उनकी फैमिली को भी शायद थोड़ा सा सोचना चाहिए देवरानी जेठानी को। रही बात देखिए ये जो कंट्रोवर्सी हुई है ना, कहीं ना कहीं इसमें दोनों की ही गलती है, किसी एक की गलती नहीं है, चाहे देवरानी हो चाहे जेठानी हो। और अभी रिसेंट में जो अभी भी लोग इनकी प्रेगनेंसी के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, जहां इन्होंने बोला था कि मैं उस बात को क्लियर तो कर दूंगी, लेकिन उसमें क्या है कि मेरी फैमिली ही फिर दोबारा से दोषी मानी जाएगी, क्योंकि दूसरी तरफ कामिनी ने साफ ये बोल दिया था कि हमें तो बताया ही नहीं गया है, इसलिए लोग जाके बार बार जो है निक्की से ये वाले सवाल कर रहे थे कि आपने क्यों नहीं बताया, वो घर की बड़ी बहू है, आपकी जेठानी है, बताना चाहिए था। तो वहाँ पे निक्की ने पहले तो ये बोला था कि देखिए घर में जो मेरी मम्मी और मेरी सासू माँ सिर्फ इनको पता है, उसके अलावा किसी को नहीं पता। फिर उनकी स्टेटमेंट थोड़ी सी चेंज हुई, फिर उसके बाद उन्होंने और कुछ बोला, ये चीज़ें बोली, एक लंबा चौड़ा जो है कमेंट किया, जहां उन्होंने साफ जवाब दिया कि हमें नहीं, हमने नहीं छुपाया, हमारे पूरे परिवार को पता था, जब पता होना चाहिए था तब शुरू के दिनों में मम्मी और सासू माँ को पता था। मतलब इनके कहने का मतलब है कि जब पता होना चाहिए था ना तब हमने बताया था, मतलब जब चीज़ें ख़राब होने लगी तब जाके जो है कामिनी को ये चीज़ें उन्होंने बताई थी। लेकिन जब स्टार्टिंग के दिन थे, जब सब कुछ ठीक चल रहा था, उस टाइम पे जो है कामिनी को ये बात नहीं पता थी। लेकिन जब तबीयत बिगड़ी, मैं मायके से आई, तब सबको बता दिया था मैं प्रेगनेंसी का। बाकी जिसको भी झूठ लग रहा है ये उसको मैं प्रूफ तो दे नहीं सकती, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इस बात का भी प्रूफ देना पड़ेगा, तो उसको संभाल के रखती। बाकी मैं इस टॉपिक पे क्यों खुल के बात नहीं कर रही, क्योंकि मुझे सच में ये टॉपिक अब अपनी ज़िंदगी में बार बार याद करके सब नहीं करना। मतलब ये बात तो क्लियर है कि भाई जो है पहले जो है उनको नहीं बताया गया था, ठीक है, जब सब कुछ ठीक था, लेकिन जब इन मतलब कि तबीयत उनकी ख़राब होने लगी या फिर डॉक्टर्स ने आके बताने लगे, जब इनके व्लॉग भी आते थे, ये बार बार हॉस्पिटल जाते थे, तो शायद उस टाइम पे जो है कामनी को इन्होंने बता दिया था। तो कामनी ने ऐसा साफ मना क्यों किया कि हमें तो बताया ही नहीं गया था। अब इस बात पे जो है शायद फुल स्टॉप लग जाना चाहिए, है ना, क्योंकि जब वो लोग आपस में बात नहीं करना चाहते इन सब चीज़ों पे, तो किसी और को भी बात करने का अब कोई राइट नहीं है, ना ही कोई कमेंट्स करे, ना ही कोई उनसे पूछे, क्योंकि जब ये लोग खुद नहीं बताना चाहते तो फिर ऑडियंस क्या करे। पर यह है कि भाई जब एक चीज़ सामने आती है ना सोशल मीडिया पे, जैसे कि ये बोले कि लोग जो है अपने आप से एज्यूम करने लग जाते हैं, जब मैंने ऐसा कुछ बोला ही नहीं है तो लोग सोचने लग जाते हैं। तो यहाँ पे ना एज्यूम वैसे कोई नहीं करता है जब तक सोशल मीडिया पे कुछ नहीं आता ना। जैसे कामनी ने एक कम्युनिटी पोस्ट लगाई थी और फिर इसके बाद इन्होंने लगाई थी, तब जाके ये बातें स्टार्ट हुई, इनकी ऑडियंस ने देखना स्टार्ट किया कि यार ये चीज़ें तो गलत हो रही हैं, जब वो जेठानी है तो उसको क्यों नहीं बताया गया, तब जाके ये वाली बातें जो हैं इनके कमेंट सेक्शन में आई। यही बात देखिए, एक होता है बताना और एक होता है पता था। पता था मतलब किसी और के थ्रू उनको जो है पता लग गया था। एक होता है खुद से बताना कि हाँ वो खुद से जाके जो है हस्बैंड वाइफ या सास जाके खुद से बता रही हैं कि ये चीज़ है, घर में खुशी का माहौल है, और ऐसा नहीं है कि कोई भी इंसान किसी से जेलस करेगा, क्योंकि उनके खुद के अपने बच्चे हैं। वो ज़माना वो टाइम चला गया जब पहले था कि औरतों को ब्लेम किया जाता था, किसी बच्चे को ये कर रही है वो कर रही है। अब भाई वो टाइम नहीं है, थोड़ा सा जो है मेंटेलिटी को थोड़ा सुधारो, थोड़ा सा ऊपर लेके आओ। मेंटेलिटी की बात मैं इसलिए बोल रही हूँ, किसी ने इनको कमेंट किया हुआ और उनका कमेंट जो है इन्होंने पिन कर दिया है, लिखा हुआ है ड्रामा क्वीन अबॉर्शन के कंटेंट बनाकर डॉलर छापने वाली। मतलब यार कोई मतलब अपना अबॉर्शन करा के मतलब डॉलर कैसे छापेगा। कोई भी लेडी होगी ना तो मैं कह रही हूँ इस चीज़ से वो कहीं ना कहीं रिलेट पा-, कर पाएगी जिसके साथ ऐसा हुआ होगा कि यार जिसकी भी लाइफ में ऐसा ये टाइम निकला है। और वो भी देखिए पहले तो ये ब्लेम करना कि हाँ लड़-, लड़की थी लड़की थी इसलिए करवा दिया, ये कर दिया, क्योंकि ना लोगों की मेंटेलिटी ही इतनी है, इसलिए मैंने मेंटेलिटी बोला कि सबको ये होता है कि अरे यार दूसरी बेटी ना हो जाए इसलिए उन्होंने ना जानबूझ के अबॉर्शन करा दिया होगा, लेकिन उन्होंने अपने मुंह से बताया कि यार वो लड़का था। तो अब आप लोग क्या कहना चाहेंगे, आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के ऊपर कि, अ, निक्कू के हस्बैंड जो हैं सुमित क्यों वीडियो में नहीं आना चाहते, क्या वो इस सारी कंट्रोवर्सी से दूर रहना चाहते हैं? जैसा भी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए ज़रूर लिखें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।